नमस्ते प्रियजनों, RightView Astro चैनल पर आपका स्वागत है। आपके लिए अप्रैल 2022 ज्योतिष अनुसार कैसा रहेगा, अप्रैल में आप क्या अनुभव करोगे, इसकी चर्चा इस वीडियो में होगी। इसमें सभी ग्रहों के गोचर का प्रमुख फल और अंत में अप्रैल 2022 की आपकी राशि अनुसार शुभ अशुभ तारीख आप जान सकते हैं। अप्रैल 2022 सभी के जीवन में परिवर्तन लाने वाला है, क्योंकि इस महीने में सभी ग्रह राशि परिवर्तन करने वाले हैं। इसलिए पहले सभी ग्रहों के राशि परिवर्तन की तारीख जान लेते हैं। 7 अप्रैल को मंगल का राशि परिवर्तन मकर राशि से कुंभ राशि में होगा। इसके बाद अगले ही दिन 8 अप्रैल को बुध मीन राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे और बाद में 24 तारीख को बुध का राशि परिवर्तन वृषभ राशि में होगा। 12 तारीख को राहु केतु का राशि परिवर्तन होगा। राहु वृषभ राशि से निकलकर मेष राशि में प्रवेश करेंगे तो केतु वृश्चिक राशि से निकलकर तुला राशि में प्रवेश करेंगे। इसके अगले ही दिन मतलब 13 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति कुंभ राशि से निकलकर अपनी स्वराशि मीन राशि में प्रवेश करेंगे। उसके बाद 14 तारीख को सूर्यदेव मीन राशि से निकलकर अपनी उच्च राशि मेष राशि में प्रवेश करेंगे। 27 अप्रैल शुक्रदेव कुंभ राशि से निकलकर अपनी उच्च राशि मीन राशि में प्रवेश करेंगे। तो शनिदेव 29 अप्रैल को मकर राशि से निकलकर कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। अप्रैल में सिर्फ शनिदेव का गोचर यथावत रहेगा। इस तरह सभी ग्रहों के एक महीने में राशि परिवर्तन के कारण बदलाव सभी के जीवन में निश्चित होगा। अप्रैल 2022 में आपके जीवन में क्या बदलाव होगा ये इस वीडियो द्वारा आप जान सकते हैं। लेकिन राशिफल को अधिक सटीकता से समझने के लिए आपकी लग्न राशि और जन्म राशि ऐसे दोनों राशिफल अवश्य देखिए। अगर आपको अपनी राशि की जानकारी नहीं है, सिर्फ तभी आप अपनी नाम राशि अनुसार देख सकते हैं। अप्रैल में 12 तारीख तक देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपकी कन्या राशि से षष्ठ भाव में जारी रहेगा। देवगुरु की यह स्थिति आपके लिए ठीक नहीं है। आपके शत्रु बढ़ेंगे, शारीरिक अस्वस्थता के साथ सुख शांति में कमी रहेगी, खर्चे बढ़ेंगे और कर्जा भी होगा। जीवन साथी से मतभेद जारी रहेंगे। 13 तारीख से बृहस्पति आपकी राशि से सप्तम भाव में गोचर करेंगे। देवगुरु का यह गोचर आपके लिए शुभ रहेगा, आपका उत्साह बढ़ेगा।
स्वास्थ्य में सुधार आएगा। वैवाहिक जीवन में खुशहाली लौटेगी। अविवाहितों के विवाह संपन्न होंगे। शुभ कार्यों के लिए यात्राएं होंगी। संतान सुख प्राप्त होगा। मान सम्मान होगा। आमदनी बढ़ेगी। आपके प्रयास सफल होंगे। कोर्ट केस के निर्णय आपके पक्ष में रहेंगे। शनिदेव संपूर्ण अप्रैल में आपके राशि से पंचम भाव में गोचर जारी रखेंगे, इसलिए धन की कमी महसूस होगी। आने वाले पैसे अटके रहेंगे, लेकिन विद्यार्थियों के लिए यह समय अच्छा है। पढ़ाई में मेहनत करने वालों को सफलता अवश्य मिलेगी। मित्रों से मतभेद होते रहेंगे। पारिवारिक चिंताएं लगी रहेंगी। 11 तारीख तक राहु आपकी राशि से नौवे रहने से आपको प्रसिद्धि के क्षेत्र से लाभ होगा। विदेश जाना हो सकता है। आपकी धार्मिक विचारधारा भटक सकती है। 12 तारीख से राहु का गोचर आपके अष्टम भाव में होगा। राहु के इस गोचर में आपको आसान धन प्राप्ति के लिए गलत रास्ते चुनना भारी पड़ सकता है। अपमानित होना पड़ेगा। इस गोचर में प्रियजनों से बिछड़ने के कारण आप दुखी हो सकते हैं। आप में असमंजसता बढ़ेगी। अनजान सा भय आपको सताता रहेगा। 11 तारीख तक केतु के तृतीय भाव में गोचर करने से आपको यश मिलेगा। आपकी कोशिशें सफल होंगी। 12 तारीख से केतु आपके धन भाव में गोचर करेंगे, इसलिए 12 तारीख के बाद आपको धन संपत्ति की चिंता रहेगी। परिवार से भी आपको विरोध सहना पड़ेगा। आपके बातों से लोगों में गलत धारणाएं बढ़ सकती है, इसलिए इस गोचर काल में आपको बहुत सोच समझकर बोलना होगा। इस तरह से देवगुरु बृहस्पति, राहु केतु और शनिदेव के गोचर फल आपको प्राप्त होंगे, लेकिन ये सभी दीर्घकाल के लिए जीवन को प्रभावित करते हैं, राशिफल की दिशा निश्चित करते हैं। लेकिन मासिक राशिफल पर बाकी बचे ग्रहों का प्रभाव अधिक रहता है, इसलिए आगे का राशिफल ज्यादा महत्वपूर्ण है। ऐसे ही ज्योतिष शास्त्र के संदर्भ में महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए मेरे इस RightView Astro चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी दबाइए। मेरे इस चैनल पर आप सही दृष्टिकोण से ज्योतिष ज्ञान प्राप्त कर सकते हो और साथ ही बिल्कुल सरल शब्दों में आसानी से सीख भी सकते हो। शुरू से अंत तक अवश्य देखिए। अगर आपको पसंद आए तो लाइक और कमेंट भी जरूर कीजिए। आपके जीवन पर आपकी कन्या राशि के स्वामी बुध के राशि गोचर का सर्वाधिक प्रभाव रहता है, इसलिए सर्वप्रथम बुध के गोचर फल जानेंगे।
सात तारीख तक बुध आपकी राशि से सप्तम भाव में गोचर करेंगे, इसलिए अप्रैल के सात तारीख तक आपको विरोध सहना पड़ेगा। आप अपमानित हो सकते हैं, मानसिक तनाव झेलना पड़ेगा। आठ तारीख से तेईस तारीख तक बुध आपके राशि से अष्टम भाव में गोचर करेंगे। बुध आपको इस कालखंड में शुभ फल देंगे, धन प्राप्ति होंगी। आपकी चतुराई और कार्यकुशलता के कारण आपके कार्य सफल होंगे, आपकी चिंताएं समाप्त होंगी। अप्रैल के आखिरी सप्ताह में बुध आपके भाग्य स्थान में प्रवेश करेंगे। बुध के इस गोचर में आपके कार्यों में बाधाएं आएंगी, व्यवसाय में दिक्कतें आएंगी। कुछ ऐसे लोग जो आपका अहित चाहते हैं आप पर आरोप करेंगे, आपको बदनाम करने की फिराक में रहेंगे। इस दौरान यात्राएं तनावपूर्ण होगी। लगभग संपूर्ण अप्रैल में शुक्रदेव आपके राशि से षष्ठ भाव में गोचर करेंगे। शुक्र का यह गोचर अशुभ रहता है। शुक्र के इस गोचर काल में अपने ही प्रिय लोगों से आपके मतभेद होंगे। प्रेम संबंधों में दूरियां बढ़ेंगी। आपका अहित चाहने वाले शत्रु आपको परेशान करेंगे, आपके खिलाफ अफवाहें फैलाएंगे, शत्रुता बढ़ेगी। बढ़ते खर्चों के लिए कर्जा भी बढ़ेगा। आपकी भावनाएं आहत होंगी। छह तारीख तक मंगल आपकी राशि से पंचम भाव में गोचर करेंगे। मंगल के इस गोचर के कारण आप में चिड़चिड़ापन बढ़ेगा। लालच में आपसे गलतियां हो सकती है। संतान से मतभेद होंगे। लड़ाई झगड़ों से आप परेशान होंगे। विद्यार्थियों के लिए यह समय कठिन रहेगा। सात तारीख से मंगल का गोचर आपके राशि से षष्ठ भाव में होगा, इसलिए सात तारीख के बाद आपके स्वास्थ्य में सुधार आएगा। आप शत्रुओं पर हावी रहोगे। मुसीबत में आर्थिक सहायता प्राप्त होगी, लेकिन आपको गलतियों से बच के रहना है। बदनामी की संभावना है। तेरह अप्रैल तक सूर्यदेव आपके राशि से सप्तम भाव में रहेंगे, इसलिए तेरह तारीख तक नुकसान भरपाई के कारण खर्चा होगा। कोर्ट केसेस में या किसी भी तरह के विवादों के कारण खर्चा करना पड़ेगा। दाम्पत्य जीवन में कलह बढ़ सकता है। पेट दर्द परेशान करेगा, अपमानित महसूस होगा। इस दौरान यात्राएं कष्टदायी रहेंगी। तेरह तारीख से सूर्यदेव अष्टम भाव में प्रवेश करेंगे। सूर्यदेव के इस गोचर में भी आपको राहत नहीं मिलेगी। आपका ओवर कॉन्फिडेंस आपकी परेशानी बढ़ाएगा। तेज बुखार और सरदर्द की शिकायत बढ़ेगी। आवश्यकता पड़ने पर सरकारी मदद मिल सकती है।
इस तरह से सभी ग्रहों के गोचर फल आपको प्राप्त होंगे। अब अप्रैल 2022 में आपके लिए शुभ और अशुभ दिन कौन से रहेंगे, इसे भी नोट कर लीजिए। इससे राशिफल में बताए शुभ फल आपको कब प्राप्त होंगे और अशुभ फलों के कारण कब सतर्क रहना है, इसे समझने में मदद होगी। इसलिए ध्यान से सुनिए। अप्रैल में 1 तारीख 7 से 11, 14 से 16, 19, 20 और 25 से 29 तारीख आपके लिए शुभ रहेगी। वहीं 2 से 4, 12 से 14 और 30 तारीख आपके लिए अशुभ रहेगी। कुछ इसी तरह से अप्रैल 2022 में आपका अनुभव रहेगा। अभी के लिए इतना ही। RightView Astro चैनल देखते रहिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट भी कीजिए। धन्यवाद।